तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका Sports Tak में। और कुछ दिन पहले IPL का फाइनल खेला गया केकेआर और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में, और इस फाइनल में अगर आप देखें दोनों टीमों में एक भी INDIAN खिलाड़ी ऐसा नहीं था जो कि वर्ल्ड कप खेलने अमेरिका और यूएस जा, अमेरिका और वेस्ट इंडीज जा रहा था। केवल और केवल रिंकू सिंह थे जो कि केकेआर कैंप का हिस्सा थे, लेकिन वो भी वर्ल्ड कप में रिजर्व के तौर पर आज ही रवाना हुए हैं। तो इस पूरे सिचुएशन को देखते हुए अब Wasim Akram, पूर्व पाकिस्तान के कप्तान और लेजेंडरी गेंदबाज ने आ, कहा है कि अब Indian Team को ये कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि वो TIRED थे, थके हुए थे, और ये Team India के लिए कहीं ना कहीं एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज हो सकती है, जिस तरह से एक भी खिलाड़ी जो है IPL के फाइनल तक नहीं पहुंच पाया था जो कि वर्ल्ड कप स्क्वाड का हिस्सा था। उसके अलावा उनका ये भी मानना है कि अगर IPL में उनको थकान होगी कुछ ना कुछ, तो वो इतने फिट खिलाड़ी हैं कि वो उससे जल्द से जल्द निकल भी सकते हैं। प्रोफेशनल खिलाड़ी हैं, फिटनेस स्टैंडर्ड काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं इन खिलाड़ियों का। तो आइए देखते हैं Wasim Akram ने एग्जैक्टली इन दोनों सिचुएशन को लेकर एक वेबसाइट से क्या कुछ कहा है। सबसे पहले तो Indian Team के खिलाड़ी जो कि IPL Final का हिस्सा नहीं थे, उसको लेकर उन्होंने कहा, अब कम से कम भारतीय T20 World Cup squad में शामिल खिलाड़ियों को ये कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि वे थके हुए हैं। तो वो नहीं कह सकेंगे कि वी आर TIRED. वे आगे के बारे में सोच रहे थे कि फाइनल में पहुंचने का क्या मतलब है। भारत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, Indian Team जो है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हम देश के साथ खेलेंगे, वह ये भारत के लिए एक वरदान साबित हो सकता है। तो उनका साफ कहना है ये Indian Team के लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज होगी, जो ये पूरी सिचुएशन आपको नज़र आ रही है कि एक भी Indian Team का खिलाड़ी जो कि वर्ल्ड कप में शामिल है वो जो है IPL Final खेलते हुए नज़र नहीं आए। इसके अलावा उन्होंने फिटनेस स्टैंडर्ड को लेकर क्या कुछ कहा, आइए जानते हैं। उन्होंने कहा, हमने पिछले शो में चर्चा की थी कि मुझे चिंता थी कि वे थक गए होंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। यहाँ तक कि अमेरिका भी उनके रूट में नहीं है। अगर मुझे याद है तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान का पहला मुकाबला डैलस में है, अब वे जाएंगे और खेलेंगे। एक या दो प्रैक्टिस मैच टीम के लिए ठीक रहेंगे। मुझे लगता है कि ये T20 फॉर्मेट है और खिलाड़ी ठीक हो जाएंगे। आजकल का फिटनेस स्टैंडर्ड काफ़ी ऊंचा है। तो यहाँ पर उन्होंने पाकिस्तान टीम की भी बात की, आपको बता दें कि पाकिस्तान भी इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज़ खेलकर अब आएगा वर्ल्ड कप के लिए और Indian Team के बहुत सारे खिलाड़ी जो है IPL खेलते हुए गए हैं T20 World Cup के लिए और बैचेस में रवाना हुए हैं। पहला बैच गया था सैटरडे को, जिसमें कप्तान रोहित शर्मा शामिल थे, सिराज शामिल थे और बहुत सारे बड़े नाम जो हैं आपको नज़र नहीं आए थे। विराट कोहली आपको नज़र नहीं आए थे, हार्दिक पांड्या नज़र नहीं आए थे। इसके अलावा कुछ players जो है कल रात को गए थे, जिसमें युजवेंद्र चहल शामिल थे, यशस्वी जायसवाल शामिल थे। इसके अलावा आवेश खान जो कि रिजर्व्स में हैं वो भी गए थे और कल रात देर रात और सुबह के टाइम पर जो है रिंकू सिंह जो कि रिजर्व का हिस्सा है वो भी वर्ल्ड कप के लिए रवाना, बैचेस में टीमें रवाना हो रही हैं। और अब देखना होगा कि जिस तरह से Wasim Akram ने कहा है कि जो IPL तक खेल कर आ रहे हैं, फिटनेस स्टैंडर्ड्स इन खिलाड़ियों की इतनी अच्छी है कि वो इन सबसे बहुत जल्द जो है उभर पाएंगे। तो अब देखना होगा कि Indian Team अपनी किस तरह से पहले वार्म अप मैच के लिए प्रिपरेशन करती है। हालांकि आपको बता दें कि बहुत सारे खिलाड़ी, चाहे वो सूर्य कुमार यादव हो, अर्शदीप सिंह हो, सोशल मीडिया पर जो है अपने पोस्ट ज़रूर शेयर कर रहे हैं न्यूयॉर्क के, चाहे वो जडेजा ही क्यों ना हो, और न्यूयॉर्क को देखते नज़र आए हैं, एक्सप्लोर करते नज़र आए हैं जगहों को। अब देखना होगा कि ये जो एक्लेमेटाइजेशन की प्रोसेस है कि वहाँ जाके आप वेदर को एक्लेमेटाइज करते हैं, कितना अच्छा साबित होता है Team India के लिए। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।